rewa में चौथे Chitrangan international films and theatre festival के दूसरे दिन यानी गुरुवार 22 फरवरी को रंगारंग कार्यक्रम हुए। इवेंट की शुरुआत कृष्णा राजकपूर ऑडिटोरियम में मां सरस्वती के समक्ष दीप प्रज्वलित कर हुई। इस दौरान बॉलीवुड एक्टर अर्जुन द्विवेदी सहित कार्यक्रम के निदेशक अंकित मिश्रा और शुभम पांडे मौजूद रहे। दूसरे दिन महोत्सव के केंद्र रहे एक्टर अर्जुन द्विवेदी, जो ऑडिटोरियम में लगाए गए स्टॉल्स को देख बेहद खुश हुए। उन्होंने हाथों से बनाई गई कलाकृतियां, बेस्ट ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स और बच्चों के फ्री एजुकेशन के लिए ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स बेचने वाली संस्थान की खूब तारीफ की। इस दौरान उन्होंने स्वदेशी प्रोडक्ट्स को बढ़ावा देने और चाइनीज इम्पोर्टेड प्रोडक्ट्स को खरीदने से बचने की भी बात कही। दूसरे दिन की शुरुआत फिल्म निर्देशक विवेक रंजन अग्निहोत्री की फिल्म द वैक्सीन वॉर से शुरू हुई। बता दें कि रीवा से नाता रखने वाले अर्जुन द्विवेदी भी इस फिल्म के अहम किरदारों में से एक हैं। स्कूलों से आए स्टूडेंट्स और आईटीएम ग्वालियर के छात्र छात्राओं ने ऑडिटोरियम में फिल्म को देखा। फिल्म पूरी होने के बाद वरिष्ठ पत्रकारों और साहित्यकारों ने महोत्सव का हिस्सा रहे लोगों से ओपन माइक से संवाद भी किया और मास्टर क्लास भी हुई। रंगमंच कर्मी और आईटीएम छात्रों के साथ एक्टर अर्जुन द्विवेदी ने मास्टर क्लास ली और इस दौरान उन्होंने रंगमंच और सिनेमा से जुड़ी अहम जानकारियां दी। इसके बाद संवाद कार्यक्रम शुरू हुआ, जिसमें लेखक एवं कला समीक्षक अनिल गोयल, वरिष्ठ पत्रकार गिरिजा शंकर और जयराम शुक्ल मौजूद रहे। इस दौरान कला समीक्षक अनिल गोयल ने क्षेत्रीय स्तर के संस्कृति और कला पर अपनी बातें रखीं। उन्होंने आल्हा की गायकी की खूब तारीफ की और उनसे सीख लेने की बात कही। इस दौरान छात्रों ने भी अपने सवालों का जवाब पाकर रंगमंच से जुड़ी जिज्ञासा को शांत किया। 23 फरवरी को Chitrangan international films and theatre festival का समापन होना है और इस दौरान famous music band the Kabir cafe अपनी परफॉर्मेंस भी देगा। तो कल का इंतजार कीजिए और अगर किसी कारणवश आप सीधे तौर पर इस कार्यक्रम का हिस्सा नहीं बन पा रहे हैं तो Shabd Sanchi के यूट्यूब चैनल के जरिए लाइव प्रसारण का आनंद उठा सकते हैं।